सभी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए बड़ी ही खुशखबरी निकल के सामने आ रही है। सुप्रीम कोर्ट का ऐतिहासिक फैसला दिया गया है एक करोड़ केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए। तो चलिए जानते हैं एक करोड़ केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऐसा कौन सा फैसला दिया गया है, तोहफा दिया गया है, जिसके तहत हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को फायदा मिलेगा। जानेंगे इस खबर को विस्तार से। इससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली हर छोटी से बड़ी खबर आपको हमेशा मिलती रहेगी। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक राहत भरा फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि किसी भी केंद्रीय कर्मचारी को सर्विस के दौरान या रिटायरमेंट के बाद इस बिना पर मेडिक्लेम देने से इनकार नहीं किया जा सकता है कि उसे CGHS पैनल में उल्लेखित अस्पताल के इतर किसी निजी अस्पताल में इलाज कराया है। कोर्ट का कहना है कि किसी केंद्रीय कर्मचारी को मेडिक्लेम के अधिकार से सिर्फ इसलिए वंचित नहीं किया जा सकता है कि उसने सरकारी आदेश वाली सूची में जिस अस्पताल का नाम शामिल नहीं है वहां इलाज कराया है। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से काफ़ी बड़ा फैसला लिया गया है और अच्छा फैसला लिया गया है हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए। इसके लिए एक वीडियो को लाइक ज़रूर करें और नीचे कमेंट सेक्शन में सुप्रीम कोर्ट के लिए thanks ज़रूर लिखें। जस्टिस आर के अग्रवाल और जस्टिस अशोक भूषण ने अपने फैसले में ये बात कही है कि कोर्ट की तरफ से कहा गया है कि सिर्फ सरकार की तरफ से उल्लेखित अस्पताल में ही इलाज कराने पर मेडिक्लेम मिलने की बात गलत है। जांच का असल मुद्दा ये होना चाहिए कि जिस इलाज के आधार पर मेडिक्लेम की मांग की जा रही है वो सही है या नहीं। किसी भी मेडिक्लेम के मामले में प्राधिकरण यह जांचने के लिए बाध्य है कि क्या संबंधित व्यक्ति ने सही में अपना इलाज कराया है या नहीं। एक बार यह स्पष्ट होने के बाद टेक्निकल ग्राउंड पर मेडिक्लेम के लिए इनकार नहीं किया जा सकता है। कोर्ट ने कहा है कि ये कानूनी तौर पर वाजिब है कि किसी भी कर्मचारी को सर्विस के दौरान या रिटायरमेंट के बाद मेडिक्लेम मिलना चाहिए। इसे लेकर कोई भी अनावश्यक रोक नहीं लगानी चाहिए। कोर्ट ने कहा है कि मरीज स्पेशल अस्पताल में इलाज कराने के लिए तब भी जाता है जब उसे गंभीर समस्या हो। ऐसे में उसे सही और बेहतर इलाज का पूरा हक होता है। कोर्ट ने पेंशन धारकों के मामले में CGHS की तरफ से एमआरसी के मामले में धीमे निस्तारण पर भी संज्ञान लिया। कोर्ट ने कहा कि ऐसे मामले के त्वरित निपटारे के लिए हर महीने संबंधित मंत्रालय में एक सचिव स्तरीय उच्च अधिकारी समिति की तरफ से बैठक की जाए। कोर्ट ने कहा है कि हमारा मत है कि संबंधित मामलों में दस्तावेज जमा होने के बाद पेंशन धारकों की यह समस्या एक महीने के भीतर ही निपटाई जाए। कोर्ट का ये फैसला एक रिटायर कर्मचारी की याचिका पर आया है। याचिकाकर्ता ने दो निजी अस्पतालों में अपना इलाज कराया था और बिल के भुगतान यानी रिमर्स करने की मांग की थी। सरकार की तरफ से यह कहकर भुगतान करने से मना कर दिया गया था कि सीआरटी डी डिवाइस के इम्प्लांट करने की ज़रूरत नहीं थी। कोर्ट ने इस मामले पर कहा है कि एक सामान्य समझ की बात है कि इलाज के लिए क्या किया जाना है, ये डॉक्टर का फैसला होता है। डॉक्टर उचित इलाज के लिए टेस्ट और अन्य चीज़ें करवाता है और कोर्ट ने कहा है कि CGHS का रवैया इस मामले में अमानवीय लगता है। CGHS की शुरुआत इसीलिए की गई है कि जिससे रिटायरमेंट के बाद केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के इलाज के लिए भटकना नहीं पड़े। तो दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से काफ़ी अच्छा फैसला लिया गया है हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर कराएं ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो ये थी एक लेटेस्ट खबर। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।